Hello everyone, welcome to Savi's kitchen. आज हम बनाएँगे घर पर बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल बाजार जैसा डोसा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। डोसा बनाने के लिए हमें यहाँ पर सबसे पहले एक बड़ा बर्तन ले लेना है। अब हमें यहाँ पर डोसा बनाने के लिए चाहिएंगे चावल और उड़द की दाल। मैंने यहाँ पर दो कटोरी चावल लिए हैं और एक कटोरी हमें यहाँ पर लेनी है धुली हुई उड़द की दाल। आपको जितना बनाना हो आप उसी हिसाब से यहाँ पर कटोरी का साइज़ रख सकते हो। तो मुझे थोड़ा ज़्यादा बनाना था इसलिए मैंने यहाँ पर कटोरी का साइज़ बड़ा रखा है। अब हमें यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद अब हमें इसको रख देना है रेस्ट के लिए पाँच छः घंटों के करीब। पाँच छः घंटे तक हमें इसको भीगने के लिए रख देना है। इससे हमारी दाल और चावल अच्छे से फूल जाएंगे। अब हमें पाँच छः घंटे हो चुके हैं। अब हमारे दाल चावल अच्छे से फूल करके तैयार हो चुके हैं। ये देखिए, अब हमें यहाँ पर एक मिक्सी का जार लेना है और इसका हमें यहाँ पर एक फ़ाइन सा पेस्ट बना करके तैयार कर लेना है। आप यहाँ पर थोड़ा पानी भी डाल सकते हो अगर ज़रूरत लगे तो। तो ये देखिए, इस तरह से हमें यहाँ पर इसको बिल्कुल बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। हमें यहाँ पर एक बड़ा बर्तन लेना है और सारे बैटर को इसमें डाल देना है। बड़ा बर्तन इसलिए लेना है तब हमारा जो पेस्ट है वो अच्छे से फूलेगा, तो इसके लिए हमें यहाँ पर बड़ा बर्तन लेना है। अब हमें वापस से सेम प्रोसेस से सारे बैटर को इसी तरह से पीस करके तैयार कर लेना है। आप देख सकते हो इस तरह का हमारा बैटर होना चाहिए। अब हमें यहाँ पर डालना है थोड़ा सा नमक। मैं यहाँ पर दो चम्मच के करीब नमक डाल रही हूँ। इससे जो हमारा डोसा अच्छे से फूल करके तैयार हो जाएगा, जो खमीर अच्छे से उठ जाएगा इसके अंदर। नमक को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसको ढक करके रख देंगे जब तक कि इसका खमीरा नहीं उठ जाता। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इसको खमीरा उठने के लिए कम से कम यहाँ पर दस बारह घंटे लगे हैं। तो ये देखिए हमारा खमीरा अच्छे से तैयार हो चुका है। ये देखिए कितने अच्छे से फूला है। अब इसको अच्छे से एक बार हम मिक्स कर लेंगे। अब इसको एक साइड में रख देते हैं हम तब तक तब तक हम यहाँ पर सांभर की तैयारी करते हैं। सांभर बनाने के लिए हमें यहाँ पर सब्जियाँ लेनी है। यहाँ पर आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जियाँ डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर घिया, कद्दू शिमला मिर्च और थोड़ी सी मैंने गोभी ली है। मेरे पास अभी यही सब्जियाँ थी, आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जियाँ डाल सकते हो यहाँ पर। वैसे इसको बनाने के लिए हमें ज़्यादातर तो कद्दू और घिया की ही ज़रूरत पड़ती है, बाकी सब सब्जियाँ बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हमें यहाँ पर सभी सब्जी को काट करके तैयार कर लेना है। कद्दू का आप चाहें तो छिलका रख सकते हो और चाहें तो आप ऐसे भी डाल सकते हो। तो मैंने यहाँ पर कद्दू का छिलका उतार लिया है। अब हमें सारी सब्जी को बारीक बारीक काट करके तैयार कर लेना है। तो हमारी सारी सब्जी अब कट करके तैयार हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर लेनी है दाल। दाल हमें यहाँ पर हरड़ की दाल लेनी है। आपको जितना सांभर बनाना हो उस हिसाब से आप यहाँ पर क्वांटिटी ले सकते हो। मैंने यहाँ पर 100 ग्राम के करीब दाल को भिगो करके रख दिया था थोड़ी देर के लिए। इससे जो हमारी दाल है बहुत ही अच्छी बनती है। अब इसको वॉश करके हम रख लेंगे। सारी सब्जियों को हमने यहाँ पर वॉश कर लिया था। अब हमें यहाँ पर एक प्रेशर कुकर में डालना है सब्जियों को और इसी में हमें दाल को डालना है। अब हमें यहाँ पर पानी डालना है। मैंने नाप करके तीन कटोरी पानी लिया है। जिस कटोरी में मैंने दाल को भिगोया था उसी कटोरी से नाप करके हम यहाँ पर तीन कटोरी पानी डाल देंगे। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर चार पाँच हरी मिर्ची लिया, उसको बारीक काट लिया था। एक चम्मच के करीब हम यहाँ पर डालेंगे हल्दी और नमक डालेंगे हम यहाँ पर। मैंने यहाँ पर तीन छोटी चम्मच नमक डाला है। आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल सकते हो। अब हमें यहाँ पर कुकर को बंद कर देना है और इसमें हमें यहाँ पर दो सीटी लगवानी है। तब तक हमारी दाल अच्छे से बन रही है, तब तक हमें यहाँ पर आलू को अच्छे से वॉश कर लेना है। मैंने यहाँ पर पाँच आलू के करीब लिए हैं। इनको वॉश करने के बाद हमें इसको उबाल लेना है, बॉईल कर लेंगे। तब तक हमारे आलू उबल रहे हैं, तब तक हमें यहाँ पर प्याज और टमाटर को कट कर लेना है। और मैंने यहाँ पर अदरक को इस तरह से ग्रेट कर लिया था। प्याज टमाटर को भी बारीक काट करके तैयार कर लिया है। अब हमें इसको बनाने के लिए चाहिएगी इमली। इमली को हमें यहाँ पर थोड़ी देर के लिए भिगो करके रख देना है। इससे हमारी इमली अच्छे से तैयार हो जाएगी। अब हमें यहाँ पर करनी है तड़के की तैयारी। यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे हम और इसमें एक बड़ा चमचा ऑयल का डालेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना है। ये देखिए, जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हमें इसमें यहाँ पर डालना है दो तेज़ पत्ता और चार पाँच मैंने यहाँ पर लिए हैं साबुत लाल मिर्ची। अब हमें यहाँ पर डालना है थोड़ा सा सरसों एक चम्मच के करीब और थोड़ी सी एक चम्मच के करीब हमें यहाँ पर डालनी है राई। जब अच्छे से राई और सरसों चटक जाएगी तब हमें यहाँ पर डालना है कड़ी पत्ता। अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। अब हमें यहाँ पर डालना है जो हमने अदरक को ग्रेट करके रखा था उसको डाल देंगे। अच्छे से हमें इसको भून लेना है।
ये देखिए कितने अच्छे से हमारा मसाला भुन चुका है। अब हमें यहाँ पर डालनी है प्याज। प्याज को हमें यहाँ पर सुनहरा होने तक भून लेना है। दो मिनट के लिए हमें यहाँ पर प्याज को अच्छे से भून लेंगे। जब हमारी प्याज अच्छे से भुन जाएगी, तब हमें यहाँ पर डालने हैं टमाटर। तो ये देख सकते हो आप, हमारी प्याज अच्छे से भुन चुकी है। अब हम यहाँ पर डालेंगे टमाटर। आप चाहें तो यहाँ पर टमाटर को मिक्सी में पीस कर भी इसकी प्यूरी भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर साबुत डाले हैं। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे मसाले। हमने यहाँ पर डालना है नमक। नमक आप यहाँ पर कम ही डालें क्योंकि हमने सांभर में भी नमक डाला है। मैंने यहाँ पर एक चम्मच के छोटा चम्मच नमक डाला है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है। अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पर डालेंगे एक छोटी चम्मच देगी मिर्च का पाउडर। डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमें यहाँ पर थोड़ी देर के लिए ढक करके रख देना है। इससे जो हमारे टमाटर हैं अच्छे से गल जाएँगे और हमारा मसाला अच्छे से भुन करके तैयार हो जाएगा। बीच बीच में हमें इसको चलाते जाना है। अब हमारा मसाला अच्छे से भुन करके तैयार हो चुका है। अब हमें इमली को एक बड़े बर्तन में डालना है और अच्छे से इसको इस तरह से मैश कर लेना है। अब हम इसको हाथों से अच्छे से इस तरह से मैश कर लेंगे, जो भी इसका गूदा अच्छे से निकल जाएगा। आप यहाँ पर चाहे तो गर्म पानी में भी इसको भिगो करके रख सकते हो। तो अब हमारा इमली का पानी तैयार हो चुका है। अब हमें यहाँ पर थोड़ा सा और पानी डालना है इसमें और एक छलनी की मदद से इसको हम यहाँ पर छान लेंगे। अब हमें यहाँ पर छानने के बाद इसको फेंकना नहीं है, आप इसको किसी और सब्ज़ी में भी यूज कर सकते हो। तो अब हम इसको साइड में रख देंगे। अब हमें यहाँ पर कुकर को खोलना है। तो देखिए हमारी दाल और सब्ज़ी अच्छे से पक चुकी है। ये देखिए अच्छे से हमारी दाल भी गल चुकी है और सारी सब्जियाँ भी पक चुकी है। अब थोड़ी देर के लिए हमें सब्जियों को ठंडा कर लेना है। जब हमारा ये सब्ज़ी ठंडी हो जाएगी तब हमें यहाँ पर एक ब्लेंडर लेना है और एक सेकंड के लिए हम ब्लेंडर को इस तरह से चला देंगे। इससे जो हमारी सारी सब्जियाँ हैं बिल्कुल बारीक हो जाएगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो सारी सब्जियाँ ऐसे भी रख सकते हो, इसको स्किप भी कर सकते हो। अब हमें यहाँ पर जो तड़का तैयार किया था हमने वो इसमें डाल देना है। सारे तड़के को हम इस तरह से डाल देंगे।
अब डालने के बाद हमें यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है हमारे सांभर का। अब हमें यहाँ पर डालना है इमली का पानी जो हमने तैयार करके रखा हुआ था। यहाँ पर इमली का पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सांभर बनाने के लिए, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हमें यहाँ पर डाल देना है दो बड़े चम्मच सांभर मसाला। इससे हमारा जो सांभर है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो लीजिए हमारा सांभर बन करके तैयार हो चुका है। अब हमें जो आलू उबाल करके रखे थे उसको छील करके हमें इस तरह से तैयार कर लेना है और एक मैशर की मदद से इस तरह से हमें मैश कर लेना है। अब हम इसको तड़का लगाएंगे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, अच्छे से गर्म कर लेना है और एक बड़ा चमचा लेना है हमें यहाँ पर ऑयल का। मैं यहाँ पर सरसों का ऑयल यूज़ कर रही हूँ। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हमें यहाँ पर डालने हैं खूब सारे कड़ी पत्ते, राई, सरसों, एक चम्मच राई और एक चम्मच हमें यहाँ पर डालनी है सरसों। अच्छे से तड़क जाने के बाद राई, सरसों, अब हमें यहाँ पर मसाले ऐड करने हैं। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच हमने यहाँ पर लिया है हल्दी और एक चम्मच हमने लिया है नमक। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हमें यहाँ पर आलू डाल देने हैं जो हमने मैश करके रखे थे और सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो यहाँ पर हरी मिर्ची भी डाल सकते हो, तो मैंने यहाँ पर हरी मिर्ची नहीं डाली है, लाल मिर्ची पाउडर ही डाला है। अब हमारा मसाला अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर डाली है कलर के लिए देगी मिर्च। अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। अब हम लास्ट में डालेंगे इसमें थोड़ा सा धनिया। मैंने यहाँ पर धनिया को सुखा कर रखा हुआ था, वो मैंने डाला है। आप चाहे तो यहाँ पर फ्रेश भी यूज कर सकते हो। तो अब हमारी आलू की स्टफिंग बन करके तैयार हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर लेना है एक नॉन स्टिक तवा और अब हम यहाँ पर बनाएंगे डोसा। पैन को अच्छे से हमें गर्म कर लेना है और इस तरह से बैटर को डालते जाना है और इस तरह से गोल गोल करके पैन पर फैलाते जाना है। ये देखिए कितने आसानी से बन गया हमारा डोसा। अब हमें यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल डाल देना है। देखिए इस तरह से चारों तरफ हम थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। एक तरफ से हमारा डोसा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको पलट देंगे और इसको दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। तो ये देखिए हमारा जो डोसा है अच्छे से सिक चुका है। अब हमें इसको इस तरह से पलट लेना है और जो हमने आलू की स्टफिंग बनाई थी उसको हमें यहाँ पर फिल कर देना है।
तो ये देखिए, इस तरह से हमें यहाँ पर आलू की स्टफिंग भर करके तैयार कर लेनी है और ये हमारा डोसा बन कर के बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख सकते हो कितना crispy बना है, बिल्कुल बाज़ार जैसा। अब हमें यहाँ पर बनानी है चटनी नारियल की। नारियल की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर नारियल को बारीक काट करके तैयार कर लिया था। हमें यहाँ पर कच्चा नारियल लेना है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर चने की दाल डाली है, नमक और हरी मिर्ची डाल करके हमें इसको इस तरह से बारीक पीस करके तैयार कर लेना है। अब हमें इसमें लगाना है तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है ना है हमें यहाँ पर। तड़के के लिए हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं थोड़ी सी सरसों और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर डाला है कड़ी पत्ता। और लीजिए हमारा तड़का तैयार हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने नारियल की चटनी को पीस करके रखा था। नारियल की चटनी को आप एक हफ़्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होती है। तो लीजिए हमारा बिल्कुल बाज़ार जैसा डोसा घर पर बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही आसान तरीके से खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप एक बार इस तरह से बनाकर खाएँगे तो बाज़ार का खाना ही भूल जाएँगे। तो लीजिए हमारा डोसा बिल्कुल बन करके तैयार है बहुत ही आसान तरीके से। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें, शेयर करें अपने सभी दोस्तों में वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।